हेलो, राधे राधे दोस्तों, और आपका स्वागत है आपके अपने channel Pooja mom and beauty blog की ब्लॉग में। तो आज हम शेयर करने वाले हैं आप लोगों के संग मकर संक्रांति के बारे में, और आप 14 दीपदान कहाँ करें, कैसे करें, क्योंकि मकर संक्रांति पर दीपदान करने का विशेष महत्व होता है। इसलिए तो दो दिन से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रही थी क्योंकि मुझको थोड़ा फीवर आ गया है, और आज भी मैंने वीडियो बनाई है। अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए करते हैं शुरू आज की वीडियो। मकर संक्रांति पर आप जो है पूजा कर सकते हैं कि आप मकर संक्रांति पर जैसे कोई भी पूजा होती है तो सबसे गौरी गणेश की पूजा करी जाती है सबसे पहले। तो हम अलग से नहीं बिठाते हैं, लेकिन अगर आप अलग से करना चाहते हैं तो अलग से भी गणेश भगवान जी को और गौरी माता को बिठा के चौकी पे अलग से पूजा कर सकते हैं। अलग से अगर पूजा करना चाहते हैं तो सबसे पहले एक कलश स्थापित कर लीजिए और एक लोटे में अर्घ रख लीजिए सूर्य भगवान जी को चढ़ाने के लिए। तो इस प्रकार से और पूजा करके जैसे साधारण सी पूजा कर लीजिए, तिलक लगा दीजिए और फल फ्रूट जो भी हैं आप चढ़ाना चाहें चढ़ा सकती हैं। उसके बाद आप सूर्य भगवान जी को जल दे दीजिए। और वैसे मैं तो मंदिर में ही, जो हमारा मंदिर है ना, हम उसी में ही अपने भगवान जी जो हमारे गौरी गणेश हैं, हम उसी में पूजा कर लेते हैं। उसके बाद हम जो जल होता है अर्घ के लिए रखते हैं, उस जल से हम सूर्य भगवान जी को छत पे जाकर जल अर्पित कर देते हैं। तो हम इस प्रकार से भी पूजा कर लेते हैं। और अगर आप अलग से करना चाहती हैं तो आप अलग से कर लीजिए। तो इस प्रकार से हम अपने सूर्य भगवान जी की पूजा करते हैं और मकर संक्रांति पर सूर्य भगवान की पूजा होती है। तो इस प्रकार से आप मकर संक्रांति को सारी पूजा पूर्ण कर सकती हैं। और मकर संक्रांति पे खिचड़ी का दान भी किया जाता है, तो आप खिचड़ी का दान भी कर सकती हैं। बहुत से लोग गुप्त दान भी करते हैं मकर संक्रांति पर, तो जैसा आप करना चाहें वैसा आप कर सकती हैं। और 14 दीपों का दान का विशेष महत्व है, वो मैं आपको बताती हूँ कि आपको 14 दीप दान कैसे करने हैं, कहाँ करने हैं। और तो आप 14 दीप सबसे पहले मिट्टी के जला लीजिए और दीप आप जैसे भी दान करना चाहें, मिट्टी के, चांदी के, पीतल के, या जिसके भी आपकी इच्छा हो आप उसके आप दीप दान कर सकती हैं। तो जैसी अपनी सामर्थ्य के अनुसार है वो, तो जैसे कि आप करना चाहें। तो सबसे पहले अगर आपकी कोई मनोकामना के प्रति आप दीपदान करना चाहती हैं तो आप अपने दिया में लंबी बत्ती डालें और अगर नहीं, बस अपनी भक्ति के अनुसार करना चाहती हैं तो आप गोल बत्ती भी, गोल बत्ती डालें। तो सबसे पहले आप चौदह दीप जला लीजिए और सबसे पहले आप दीप जो है अपने मंदिर, जो घर का हमारा मंदिर होता है, हम सबसे पहले वहाँ दीपदान करेंगे। तो एक दीपदान आप अपने मंदिर में ज़रूर कीजिए। और ये दीपदान जो शाम का टाइम होता है ना, जिसे धुरी संध्या बोलते हैं, धुरी शाम बोलते हैं, जहाँ पे दोनों बेलाओं का मिलन होता है, उसके, उस समय हम ये चौदह दीपों का दान करेंगे। तो सबसे पहले दीपदान हम अपने मंदिर में करेंगे। दो दीपदान आप अपने घर के मुख्य द्वार पर ज़रूर कीजिए और दो दीपदान, एक दीप आप अपने किचन में दीपदान कीजिए और एक दीप आप अपने और दो दीपदान जो हैं आप अपने घर के बेडरूम है, रूम में आप दीपदान कीजिए। और पांचवा दीपदान जो है पांचवा दीपदान जो है वो आप तुलसी माता के पास कीजिए। पांचवा नहीं, सॉरी, सातवां दीपदान जो है वो आप तुलसी माता के पास कीजिए, क्योंकि मैं भूल गई थी कि मैंने दो दीपदान जो बेडरूम में रखने थे वो मैं बता <laughs> मैं बोल चुकी हूँ इसलिए। और फिर आठवां दीपदान जो है, अगर आपके पास कहीं शिवालय है और वहाँ पे पीपल का पेड़ है तो आप एक तो शिवालय सबसे पहले और आठवां दीपदान जो है आप पीपल के पेड़ के नीचे कीजिए, क्योंकि पीपल के पेड़ में स्वयं श्री हरि रह का वास रहता है इसलिए। और नमा दीपदान जो है आप शिवालय में कीजिए, जहाँ शिव जी का मंदिर है वहाँ पर कीजिए। और दसवां दीपदान जो है वो आप बेल के पेड़ होता है ना, बे जो हमारे शिव जी को बहुत प्रिय है बेल, वहाँ पर कीजिए। और ग्यारहवां दीपदान जो है आप समी के पेड़ के नीचे कीजिए, तो क्योंकि उसका उसमें भी श्री हरि का वास रहता है इसलिए। और ये सारे पेड़ आपको एक ही मंदिर में मिल जाएंगे, जहाँ पर शिवालय होता है वहाँ पर ये सारे पेड़ होते ही हैं। और तेरहवां दीपदान जो है आप किसी बहती हुई जलधारा में कर सकते हैं। अगर आपको बहती हुई जलधारा या नदी नहीं मिलती है, आपके आसपास नहीं है, तो आप एक काम कीजिए, अपने घर में एक थाली ले लीजिए और उस थाली में जैसे जल भर लीजिए और उसमें दिया रख के आप दीप का दान कर सकते हैं। इस तरह से आप घर में एक नदी बना के, थाली में नदी बनाकर आप दीप का दान कर सकती हैं। और चौदहवां दीपदान जो है चौदहवां दीपदान जो है, आप और चौदहवां दीपदान जो है, आप अशोक के पेड़ के नीचे कर सकती हैं। तो अगर आपको एक जानकारी मैं और देना चाहूँगी, जैसे अगर आपको पेड़ नहीं मिलते हैं, आसपास कहीं शिवालय नहीं है तो कोई चिंता की बात नहीं है। आप सबका नाम ले लेके अपने घर पे, छत पे एक दीपों का दान कर सकती हैं अपने घर में ही। तो अगर और मकर संक्रांति पर आप अपने भगवान जी को अच्छा अच्छा भोग लगाइए, अपने लड्डू गोपाल को। मैं तो सारे भगवान जी की पूजा करती हूँ। और खिचड़ी का दान भी का विशेष महत्व है। आप खिचड़ी का दान भी कर सकते हैं, बहुत से लोग गुप्त दान करते हैं। तो गुप्त दान में यही है कि आप जैसे खिचड़ी है वो किसी गरीब को दीजिए और बहुत से लोग मान लोगों को भी खिचड़ी का दान करते हैं मतलब मान लोगों को बुलाते हैं, इस प्रकार से भी ये भी एक दान हो जाता है हमारी जैसे की हुई खिचड़ी का। तो इस प्रकार से आप खिचड़ी का दान कर दीजिए। तो थोड़ी सी दक्षिणा दे दीजिए। तो जब हम कुछ करेंगे तो हमें भी कुछ प्राप्ति होगी तो भगवान हमें हम बस क्या है, हम भगवान को प्रसन्न कर सकते हैं। तो हम अपने माधव की भी पूजा करते हैं मकर संक्रांति वाले दिन। तो इस प्रकार से आप सारे भगवान जी की पूजा कर सकते हैं। तो देखिए मैंने अपना मंदिर कैसे सजा लिया है, क्योंकि मैं बहुत से लोग तो अगर आपको हमारी दी हुई जानकारी, हमारी दी हुई वीडियो, हमारी तो भी कुछ भी अच्छा लगा हो अगर आपको हमारी इस वीडियो में तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि हमारी वीडियो में आपको क्या पसंद आया। और और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और मैं तब और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें वीडियो को, क्योंकि आपकी सपोर्ट की हमको बहुत आवश्यक है, आवश्यकता है। तो मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो, एक अच्छी सी जानकारी के संग। तब तक के लिए राधे राधे, बाय बाय, नमस्ते। और मकर संक्रांति की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाइयाँ। जय श्री राधे, जय श्री राधे।